हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study station with H M में। तो फ्रेंड्स, आज हम class 10th maths chapter number 11 के पार्ट 2 को स्टार्ट करेंगे। तो हमारा चैप्टर चल रहा था चैप्टर नंबर 11 समरूपता यानी सिमिलरिटी। आज के इस पार्ट 2 में हम कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें जानेंगे, ठीक है ना। इस अध्याय में अब तक हमने दो बहुभुजों के दो बहुभुजों के समरूप होने के लिए दो प्रतिबंधों की अनिवार्यता को समझा था, ठीक है ना। पिछले पार्ट में हमने दो बहुभुजों के समरूप होने के लिए दो प्रतिबंधों का अध्ययन किया था। वह दो प्रतिबंध क्या थे? पहला प्रतिबंध था कि जो दो बहुभुजों के जो संगत कोण होते हैं वह बराबर होने चाहिए समरूप होने के लिए, और दूसरा क्या था, उनकी जो संगत भुजाएं हैं उनका अनुपात जो होता है वो भी समान होना चाहिए, तब वह जो दो बहुभुज हैं वो क्या कहलाएंगे, समरूप कहलाएंगे। हमने बहुभुजों के प्रकारों पर भी विचार किया था, हमने उनको अच्छी भलीभांति रूप से समझा था, ठीक है। तो आपको याद होगा कि त्रिभुज भी बहुभुज की श्रेणी में ही आता है, अतः दो त्रिभुज परस्पर समरूप होंगे। अब बहुभुज भी, जो बहुभुज है उसकी श्रेणी में त्रिभुज आता है, तो जो बहुभुज में प्रॉपर्टी लग रही है समरूप होने के लिए, वही प्रॉपर्टी किसके अंदर लगेगी, त्रिभुज में लगेगी समरूप होने के लिए। तो दो त्रिभुज परस्पर समरूप होंगे यदि दोनों के संग, सभी संगत कोण बराबर हो, दोनों के सभी संगत कोण बराबर हो, और दूसरा दोनों की संगत भुजाओं का अनुपात बराबर हो। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं, समझिए। आकृति 11.7 में स्थित त्रिभुज ए बी सी, आकृति 11.7 में स्थित त्रिभुज ए बी सी एवं त्रिभुज डी ई एफ समरूप होंगे यदि कोण ए बराबर कोण डी हुआ, कोण बी बराबर कोण ई हुआ और कोण सी बराबर कोण एफ हुआ। यह तो पहली प्रॉपर्टी संगत कोणों की। अब है संगत भुजाओं का अनुपात बराबर हो, तो A B upon D E बराबर होगा B C upon E F और बराबर होगा A C upon D F. तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये एक समरूप त्रिभुज कहला देंगे यदि इनमें दोनों प्रॉपर्टीज लगेगी। अब हम कोण जो होते हैं वो तो एज इट इज होते ही हैं, अपन को जब तक कोण नहीं बनेगा जब तक एक त्रिभुज का निर्माण नहीं होगा, ठीक है ना। अब त्रिभुज के अंदर ये जो भुजाओं का समान अनुपात है, ये जो अनुपात निकालते हैं अपन, ये त्रिभुजों में पहले से ही एक गुण निहित होता है, तो इसको हम एक प्रयोग द्वारा समझेंगे। तो अगला टॉपिक यही है हमारा। अब हम एक प्रयोग यानी एक्सपेरिमेंट के माध्यम से अब अब हम एक एक्सपेरिमेंट करेंगे। क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो आप अपनी कॉपी ले लीजिए, एक साफ पन्ना वाइट खोल लीजिए, उसके अंदर एक पेंसिल ले लीजिए, एक स्केल ले लीजिए, ठीक है। अब हम एक प्रयोग के माध्यम से त्रिभुज की भुजाओं में, त्रिभुज की जो भुजाएं होती हैं उसमें निहित आनुपातिक संबंधों यानी रेशियो रिलेशन को समझेंगे, समझने का प्रयत्न करेंगे। तो खोल लिया होगा, आशा है मुझे आ, आप आपने अपनी कॉपियाँ और पेन पेन सब ले लिए होंगे। तो सबसे पहला है कोई एक कोण खींचिए, अपनी कॉपी में एक कोण खींचिए। कैसे खींचना मैं बता रहा हूँ आपको। एक बिंदु लीजिए, कोई एक बिंदु ले लीजिए, ए ले लिया आपने, है ना। अब ए बिंदु से ए एक्स खींचिए यानी आधार खींचिए, ए एक्स खींच लिया। देखिए मेरी वीडियो पे देखते जाइए और खींचते जाइए, ठीक है। और ए बिंदु से ए वाई खींचिए, खींच लिया। अब ये तो बन गया हमारा एक कोण बन गया, ठीक है ना। अब सेकंड स्टेप क्या है, ए एक्स पर बराबर लंबाई, ए एक्स पर बराबर लंबाई एक सेंटीमीटर लेकर P one, P two, D, P three तथा बी बिंदु लगा दीजिए, ठीक है ना। ए एक्स पर बराबर लंबाई। अब प्रकार लीजिए, प्रकार में एक सेंटीमीटर भरिए, एक सेंटीमीटर भरकर प्रकार की जो नोक है उसको ए बिंदु पर रखिए और पी वन चाप काटिए। अब पी वन पर नोक रखिए, पी टू चाप काटिए, पी टू पर नोक रखिए, डी चाप काटिए और डी पर रखिए नोक और पी थ्री काटिए और इसी प्रकार बी बिंदु लगा दीजिए। तो एक्स पर हमने P one, P two, D, P three तथा बी बिंदु खींच लिए। समझ में आया? अब इस प्रकार हमें प्राप्त क्या हुआ, इस प्रकार हमें प्राप्त हुआ ए पी वन बराबर है पी वन पी टू बराबर है पी टू डी बराबर है डी पी थ्री बराबर पी थ्री बी बराबर हो गया एक सेंटीमीटर, क्योंकि सब हमने कितने सेंटीमीटर खींचे हैं, एक एक सेंटीमीटर खींचे हैं। चलिए यहाँ तक तो हो गया हमारा काम। अब नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप है ए वाई पर कोई बिंदु, ए वाई दिख रहा है, ए वाई, ए वाई पर कोई बिंदु सी लेकर बी को सी से मिलाइए। ए वाई पर कोई बिंदु सी लीजिए, ए वाई पर कोई बिंदु ले लिया, मान लेते हैं सी ले लिया यहाँ पर। अब सी से, सी लेकर बी को, बी जो ए एक्स पर है, स्थित है, बी को सी से मिला दीजिए, मिलाइए, ये मिला दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या बनता है अपना, अब डी से रेखा, अब जो डी से रेखा डी ई बी सी के समांतर खींचिए जो ए वाई को ई पर काटती हो। अब क्या खींचनी है अपन को, डी ई रेखा खींचनी है जो बी सी के समांतर है, तो इस प्रकार हम खींच लेंगे। समझ में आया? अब ये जो आकृति बनी ये क्या बनी है, ए बी सी पर ध्यान दीजिए, ये बनी है हमारे त्रिभुज। क्या बनी है, त्रिभुज बनी। तो अब देखते हैं आकृति के अनुसार जो ए डी है, जो ए डी बराबर क्या होगा, A P one plus P one P two plus P two D, ये होगा। और प्रत्येक में ए पी वन की लंबाई कितनी है, एक centimetre, P one P two की लंबाई कितनी है, एक सेंटीमीटर, और पी टू डी की लंबाई कितनी है, एक सेंटीमीटर। तो ए डी बराबर कितना हो गया टोटल, तीन सेंटीमीटर। क्लियर है?
फिर डी बी, डी बी को देखेंगे हम इसी के आगे, डी बी की लंबाई क्या होगी, डी बी बराबर क्या होगा, D P three plus P three B, है ना। तो प्रत्येक की लंबाई कितनी है, एक, तो डी बी बराबर कितना हो गया, दो सेंटीमीटर। यहाँ तक आया, क्लियर हुआ। अब देखिए तो इससे हमें, हम इसलिए हम क्या लिख सकते हैं, A D upon D B बराबर तीन बटा दो लिख सकते हैं, क्योंकि हम इनमें निहित अनुपातों का देख रहे हैं कि अनुपात क्या बराबर होते हैं ऐसे करने पर, ये देख रहे हैं। तो A D upon D B बराबर तो अपन हो गया तीन बटा दो। अब इनकी संगत भुजा है, अब ए डी की संगत भुजा क्या है, ए ई, और डी बी की संगत भुजा क्या है, ई सी। अब ए ई, अब ए ई और ई सी को अपन मापेंगे, ए ई और ई सी को अपन मापेंगे। तो मापिए आप, स्केल से मापना है। अब ए ई एवं ए सी को मापिए, यहाँ मापने पर ए ई बराबर तीन सेंटीमीटर होगा। यदि आपने सारा काम अच्छी तरीके से किया है तो ए ई बराबर क्या होगा, तीन सेंटीमीटर हो जाएगा, और ई सी बराबर क्या हो जाएगा, दो सेंटीमीटर। क्लियर है। इससे हम क्या कर लेंगे, ए ई अपॉन ई सी कर लेंगे, जिससे हमारे को यहाँ पर तीन बटा दो मिल जाएगा। अब समीकरण एक व दो को हम तुलना करेंगे तो तुलना से हम देखते हैं कि ए डी बराबर डी बी बराबर ए ई अपॉन ई सी होता है, ठीक है ना, ये बराबर हो गया। तो इसके अंदर ये स्वतः ही त्रिभुज के अंदर जब हम क्या करते हैं, किसी त्रिभुज की किसी एक भुजा के समांतर कोई रेखा खींचते हैं जो कि त्रिभुज की उस समांतर रेखा के शेष दो भुजाओं को किन्हीं बिंदु पर काटती है, तो हमारे को ये परिणाम प्राप्त होता है। अर्थात समझिए, अर्थात यदि त्रिभुज ए बी सी में, यदि त्रिभुज ए बी सी में इसकी भुजाएं ए बी व ए सी पर क्रमशः डी व ई ऐसे दो बिंदु लें कि डी ई पैरेलल हो बी सी के पैरेलल यानी समांतर हो, तो A D upon D B बराबर ए बटा ई सी प्राप्त होता है। हमने ये करके देख लिया। तथा इसे सर्वप्रथम इस ये जो हमने एक्सपेरिमेंट किया इसे सर्वप्रथम यूनान के प्रसिद्ध गणितज्ञ, यूनान के एक प्रसिद्ध गणितज्ञ थे जिनका नाम मैं लेना चाहूँगा, उनका नाम था थेल्स। थेल्स था, थेल्स ने प्राप्त किया था। ये जो हमने अभी का, काम किया ये सर्वप्रथम थेल्स ने किया था, ठीक है ना, इसलिए इसे थेल्स प्रमेय भी कहते हैं। इस काम को जो हमने किया, जो हमने एक्सपेरिमेंट किया, इसको हम क्या कह सकते हैं, थेल्स प्रमेय। यह परिणाम आधारभूत आनुपातिक प्रमेय के नाम से भी जाना जाता है, या हम इसे आधारभूत आनुपातिक प्रमेय भी कह सकते हैं। यहाँ तक समझ में आया। ये सिर्फ एक्सपेरिमेंट था। क्या था ये? सिर्फ एक्सपेरिमेंट था। अब अपन इस बात को जो हमने एक्सपेरिमेंट किया दुनिया के सामने लाएंगे, अर्थात यूनान के प्रसिद्ध गणितज्ञ ने एक्सपेरिमेंट किया, अब एक्सपेरिमेंट को सिद्ध करेंगे वो। क्या ये जो मैंने एक्सपेरिमेंट किया ये हर एक बात पे लागू होता है? तो अब हम इसका एक्सपेरिमेंट करेंगे, यानी अब हम थेल्स प्रमेय को सिद्ध करने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। तो बने रहिए वीडियो के साथ, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं।
थेल्स प्रमेय। तो थेल्स प्रमेय एक बार लिख लेते हैं अपन, ताकि हमारे को भली भांति रूप से हम इसका अवलोकन कर सकें। किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर कोई त्रिभुज है कि भुजा की एक समांतर खींची गई रेखा त्रिभुज की शेष दो भुजाओं को प्रतिच्छेद करे तो ये दोनों भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। मतलब दिया क्या है अपन को, जब भी हम किसी प्रमेय को सिद्ध करते हैं तो चार बातें मस्त होती हैं। सबसे पहला हमारे को दिया क्या गया है, दूसरा हमें सिद्ध क्या करना है, तीसरा रचना की आवश्यकता है तो तीसरा बिंदु रचना होगी, नहीं है तो रचना का बिंदु हम नहीं लेंगे, और चौथा होता है उपपत्ति। ठीक है, मुख्य तौर पर मोटे मोटे रूप पर मैं आपको ये बताया। ठीक है, सबसे पहला स्टेप क्या है, दिया है। तो दिया हुआ क्या है कि ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें डी ई पैरेलल है बी सी के, तो D E A B व ए सी को क्रमशः डी व ई पर काटती है, यानी ए बी सी एक त्रिभुज है तो एक ए बी सी त्रिभुज बना लीजिए, बनाया त्रिभुज ए बी सी एक त्रिभुज बना लिया जिसमें डी ई पैरेलल है बी सी के, तो बी सी के पैरेलल क्या है डी ई, तो ये हमने बना दिया। ब्राउन लाइन दिख रही है आपको, डी डी ई पैरेलल क्या हो गया बी सी, जहाँ पर डी जो है वह ए बी व ए सी को क्रमशः डी व ई पर काटती है। समझ में आया यहाँ तक, कुछ नहीं करा। अब सिद्ध क्या करना है अपन को, सिद्ध करना है कि A D upon D B बराबर A E upon E C, A D upon D B बराबर है ई अपॉन ई सी, यानी कि संगत भुजाएँ, संगत भुजाओं को जो अनुपात है वह बराबर होता है, ये हमें सिद्ध करना है। समझ में आया, जिसका एक्सपेरिमेंट हमने पीछे देख चुके हैं, ये हमें सिद्ध करना है। ठीक है, अब इसको सिद्ध करने के लिए हमारे को रचना की आवश्यकता पड़ेगी, इसलिए मैंने रचना की एक बिंदु लिया है। तो रचना क्या करनी पड़ेगी, रचना करनी पड़ेगी मुझे बीई व सी डी को मिलाया। क्या करेंगे हम, बीई व सी डी को मिलाएंगे। देखिए बीई को मिलाया मैंने, रेड लाइन दिख रही है, बीई को मिला दिया, और इसी प्रकार सी डी को मिला दिया, नीली लाइन दिख रही है, बी व सी डी को मिला दिया। अब आगे क्या कह रहा है, ई एफ परपेंडिकुलर है बी ए, यानी ई एफ लंब है बी ए पर, बी ए पर देखिए त्रिभुज में बी ए कहाँ दिख रहा है, दिख रहा है बी ए, ई एफ जो है ई एफ बी ए पर लंब है, मतलब इस प्रकार से, समझ में आया। और इसे और डी जी जो है वह परपेंडिकुलर है सी ए के, मतलब ये खींच लिया, एक नीली लाइन और एक आसमानी लाइन आपको दिख रही होगी, समझ में आया। अब अपन चलेंगे उपपत्ति की ओर। तो उपपत्ति में क्या है, चूंकि ई एफ जो है त्रिभुज ए डी ई तथा त्रिभुज ए बी ई की ऊंचाई है। अब जो चित्र एक है इसके अंदर त्रिभुज ए डी ई जो आपको दिख रहा है, त्रिभुज ए डी और ई जो दिख रहा है उसकी ऊंचाई क्या है, ई एफ है, और त्रिभुज ए बी ई की ऊंचाई भी क्या है, ई एफ है। अब ये जो त्रिभुज ए डी ई तथा त्रिभुज ए बी ई है, इसको हम एक चित्र नंबर एक से अलग कर लेते हैं, जिससे हमें अवलोकन करने में आसानी होगी, है ना, आगे सिद्ध करने में आसानी होगी। तो देखिए ये बना लिया हमने त्रिभुज दो, चित्र नंबर दो और चित्र नंबर तीन में। चित्र नंबर दो है त्रिभुज ए डी और चित्र नंबर तीन है त्रिभुज ए बी। अब आपको भली भांति रूप से दिख रहा होगा कि जो ई एफ है इन दोनों की ऊंचाई है। समझ में आया? अब क्या करेंगे अपन, अब अपन वह त्रिभुज लेंगे, अपन को सिद्ध क्या करना है, A D upon D B बराबर है ए ई अपॉन ई सी। तो सबसे पहले अपन A D upon D B लेंगे, तो A D upon D B यानी ए डी भुजा जिस जिस त्रिभुज में आ रही है, जिस त्रिभुज में ए डी भुजा आ रही है उस त्रिभुज को हम लेंगे, उसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। फिर जो डी बी भुजा आएगी उस, उस त्रिभुज को लेंगे जिसमें डी बी भुजा आएगी उस त्रिभुज को लेंगे, फिर उसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, फिर उसको अनुपात में रख लेंगे अपन। क्या कहा हमने, जो हमने कहा उसको हम एग्जीक्यूट करते हैं। देखिए ए डी जो भुजा है वो किस में आ रही है, ए डी ई के अंदर, त्रिभुज ए डी ई के अंदर। तो हम क्या करेंगे, त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, निकालने का सूत्र क्या होता है, एक बट्टा दो आधार इंटू ऊंचाई। तो त्रिभुज ए डी है, चित्र नंबर दो में आपको दिख रहा होगा, आधार क्या है ए डी और ऊंचाई क्या है ई एफ। तो आधार इंटू ऊंचाई, ये हो गया अपना पहला। अब अपन को बी डी या डी बी कह लो, डी बी ज्ञात करना है। तो डी बी कौन से त्रिभुज में आ रहा है, त्रिभुज नंबर डी बी ई है ना। तो अपन क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, त्रिभुज नंबर डी बी ई का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। तो इसका क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, आधार इंटू ऊंचाई। अब इस त्रिभुज को भी हम अपने अलग बना लेते हैं जिससे अपन को सवाल करने में आसानी हो, ठीक है ना। हम इससे हमारे को आसानी चित्र बनाने से ये हो जाती है कि हमारा आधार कौन सा है और ऊंचाई कौन सी है, ये लेने में हमारे को सरल हो जाता है। तो इसका डी बी का क्षेत्र वो चित्र बनाते हैं तो चित्र बनेगा इस प्रकार से बनेगा चित्र। ये जो त्रिभुज डी बी ई है वो एक बड़े त्रिभुज में आ रहा है। वो बड़ा त्रिभुज कौन सा है, त्रिभुज ए बी ई के अंदर आ रहा है, त्रिभुज D E D B E, ठीक है ना, जैसा कि आपको चित्र नंबर चार के अंदर दिख रहा होगा। तो डी बी के क्षेत्रफल में निकालेंगे तो आधार क्या हो जाएगा डी बी और ऊंचाई क्या हो जाएगी ई एफ। समझ में आ गया होगा आशा करता हूँ। अब अपन क्या करेंगे, इनका अनुपात ले लेंगे। क्यों कर रहे हैं अपन अनुपात, क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हमारे को सिद्ध क्या करना है, A D upon D B, A D upon D B बराबर है ई अपॉन ई सी। तो A D upon D B कब होगा, जब हम इनके अनुपात लेंगे, ठीक है ना। तो त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी बी ई का क्षेत्रफल निकालेंगे तो मान रख देंगे यहाँ पर, और मान रखेंगे तो ई एफ से ई एफ गया, हाफ से हाफ गया, बचा कितना A D upon D B, क्या बचा A D upon D B. तो ये तो हो गया समीकरण नंबर एक। अब इसी प्रकार हम, अभी तो हमने लेफ्ट हैंड साइड को करा, अब इसी प्रकार हम राइट हैंड साइड यानी ए ई अपॉन ई सी को करेंगे। तो ए ई अपॉन ई सी के अंदर ए ई भुजा किसके अंदर आ रही है, त्रिभुज ए डी ई के अंदर, तो वो तो समांतर रहेगा पहले की तरह ही, और नीचे, नीचे क्या आएगा, ध्यान दीजिए ई सी भुजा किसके अंदर आ रही है? डी ई सी में, त्रिभुज डी ई सी में आ रही है। तो अपन क्या करेंगे, इसी प्रकार हम त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी ई सी का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो त्रिभुज डी ई सी को बना लेते हैं सबसे पहले, क्योंकि त्रिभुज ए डी ई तो हमारे पास है। चित्र नंबर दो में जाइए, ठीक है। अब अपन क्या बनाएंगे, त्रिभुज डी ई सी बनाइए, ये बन गया त्रिभुज डी ई सी। त्रिभुज डी ई सी ये छोटा त्रिभुज है, किसके अंतर्गत आ रहा है? त्रिभुज ए डी सी के अंदर आ रहा है। त्रिभुज ए डी सी के अंतर्गत आ रहा है त्रिभुज ई डी सी या डी ई सी कह लो, है ना। तो इसमें आधार क्या हो जाएगा इसका, ई सी हो जाएगा और ऊंचाई क्या हो जाएगी, डी जी हो जाएगी, ठीक है ना। इस प्रकार हम इसको सॉल्व करेंगे। त्रिभुज ए डी का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, half A E upon A E into D G बट्टा डी सी का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, half into E C into D G. तो डी जी से डी जी गया, हाफ से हाफ गया, बचा क्या, ए ई अपॉन ई सी। समझ में आया यहाँ तक? अब क्या करेंगे अपन, अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, देखिए, किंतु त्रिभुज D B E, D B A, देखिए चित्र नंबर एक में जाइए, त्रिभुज डी बी ई एवं त्रिभुज डी ई सी दोनों समान आधार डी ई एवं D E parallel B C के मध्य बने हैं। यानी कि इसमें एक प्रमेय लग रहा है, दो समानांतर दो समानांतर रेखाओं के मध्य बने त्रिभुजों के क्षेत्रफल आपस में समान होते हैं। या समान आधार के जो त्रिभुज होते हैं उनके जो क्षेत्रफल होते हैं वो भी समान होते हैं। ये प्रमेय लग रही है इसके अंदर। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि त्रिभुज डी बी ई का क्षेत्रफल किसके बराबर होगा, त्रिभुज डी ई सी के क्षेत्रफल के बराबर। अब हम क्या करेंगे, अब हम समीकरण नंबर एक, दो व तीन से हम देखेंगे कि त्रिभुज ए डी का क्षेत्रफल बराबर होगा त्रिभुज डी बी ई का क्षेत्रफल के, है ना। नहीं, त्रिभुज ए डी का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी बी ई का क्षेत्रफल बराबर होगा त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी ई सी का क्षेत्रफल, जैसा कि आपको दिख रहा है। अब हम समीकरण एक से त्रिभुज ए डी का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी बी का क्षेत्रफल से मान रख लेंगे और इसी प्रकार हम मान रखेंगे त्रिभुज डी सॉरी त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी ई सी के क्षेत्रफल का, वो है ए अपॉन ई सी। तो ये हमारा सिद्ध हो गया। हमारे को सिद्ध करना था कि त्रिभुज की जो एक त्रिभुज है उसमें हमने किसी त्रिभुज की एक भुजा के समानांतर एक लाइन खींची तो जो त्रिभुज की शेष भुजाओं को किन्हीं बिंदु पर काटती है, किन्हीं दो बिंदु पर काटती है, तो उसमें हमारे को ये परिणाम मिलता है कि उनकी संगत जो भुजाएं होती है वह आपस में बराबर होती है। अर्थात इस आधार अनुपातिक प्रमेय की सहायता से निम्न प्रमाण भी ज्ञात कर सकते हैं। ये तो बात की बात है, हमने थेल्स प्रमेय को सिद्ध कर दिया, ठीक है ना। अब इसकी सहायता से जो ये थेल्स प्रमेय, इसकी सहायता से हम ए भी दो परिणाम और हमें ज्ञात करने पड़ेंगे कि इनका प्रयोग हम आगे भी कर सकते हैं। तो पहला परिणाम है A B upon A D बराबर होगा ए सी अपॉन ए। चित्र में ध्यान दीजिए, ए बी मतलब पूरी एक भुजा ले ली, फिर उसका ऊपर वाला पार्ट लिया, फिर राइट हैंड साइड में पूरी एक भुजा ए सी ले ली, फिर उसका ऊपर वाला पार्ट ए ही लिया, फिर सेकंड में बिल्कुल उल्टा करो, क्या करेंगे, वही बड़ी भुजा लो, फिर उसका छोटा पार्ट यानी डी बी लो, बराबर लो, राइट हैंड साइड में ए सी पूरी बड़ी पार्ट लो और फिर उसका छोटा पार्ट यानी ई सी लो। तो ये हो गया अपने पास परिणाम। ये दो परिणाम को भी याद रखना है और जो थेल्स प्रमेय आपको अभी मैंने समझाई ये भी आपको याद रखनी है, ठीक है ना। इसकी विलोम हम अगले उसमें देखेंगे, अगले वीडियो में देखेंगे। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों।